हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी आलू और कच्चे टमाटर की इतनी स्वादिष्ट सब्ज़ी कि आप उसे उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे। तो चलिए बना लेते हैं हम आलू और कच्चे टमाटर की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने ले लिया है ये आलू मैंने लिए हैं और साथ में मैंने लिया है ये कच्चे टमाटर, हरी मिर्च और ये करी पत्ता। तो चलिए बना लेते हैं जल्दी से हम ये कच्चे टमाटर और आलू की सब्ज़ी। तो चलिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में ऑयल ले लिया है सरसों का। ये चार चम्मच ऑयल मैंने लिया है और इसमें मैं तड़के में डाल रही हूँ ये धनिया और जीरा और साथ में मैं तड़के में डाल दूँगी ये करी पत्ता और यहीं पर मैं इसमें ऐड करूँगी ये आलू। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये मैंने छोटे वाले आलू लिए हैं, पहाड़ी आलू मैंने लिए हैं ये। इस आलू को मैं ऑयल में फ्राई कर लेती हूँ। तीन मिनट मैंने इसे ऑयल में फ्राई किया है। ये पहाड़ी आलू हैं, ये बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं। तो यहीं पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये प्याज। प्याज को मैंने इस तरीके से देख लीजिए, ये लंबाई में कट किया है, बड़े बड़े पीसेज रखे हैं मैंने प्याज के। तो प्याज को भी मैं एक मिनट ऐसे ही आलू के साथ फ्राई कर लूँगी। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक मैं इसमें ऐड करूँगी। नमक हमने इसी स्टेज पे इसमें ऐड करना है। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये कटा हुआ हरा टमाटर। तो फ्रेंड्स, टमाटर डालने से पहले हमने नमक डालना है। कच्चे टमाटर की सब्ज़ी जब भी हम बनाते हैं तो पहले हमने नमक डालना होता है। कच्चे टमाटर डालने के बाद वरना आलू ठीक से पकते नहीं हैं, इसलिए पहले हमने नमक डालना है। तो देख लीजिए, टमाटर को भी मैं अच्छे से भून लूँगी। टमाटर को भूनते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं और यहीं पर मैंने ऐड कर लिया है ये एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में मैं इसमें ऐड कर लूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक ही हरी मिर्च ली है, ये पहाड़ी हरी मिर्च है, ये काफ़ी तीखी है, इसलिए मैंने बस एक हरी मिर्च ली है। और साथ में मैं ले रही हूँ ये एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच इसमें डाल लिया है मैंने धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इन सभी मसालों को भी हम अच्छे से भून लेते हैं। दो मिनट हम इन मसालों को भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट में टमाटर बहुत महँगे हो रहे हैं, पर हमारे घरों में कच्चे टमाटर हो रहे हैं हमारी क्यारी में। तो सोचा आज आप लोगों के साथ ये कच्चे टमाटर और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करती हूँ। कच्चे टमाटर और आलू की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है इस तरीके से बनाने से।
मसालों को भूनते हुए मुझे दो मिनट हो गए हैं। मसाले काफ़ी अच्छे से भुन गए हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ पानी। तो देख लीजिए फ्रेंड, इसमें मैं दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। दो गिलास पानी ऐड करने के बाद इसे मैं ढक करके कुक कर लूँगी। अब हम इस पर ढक्कन लगा देते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट मैंने इसे कुक किया है। पाँच मिनट बाद ये सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, ये पहाड़ी आलू हैं, ये बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं। इसे बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस दस मिनट में ही ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। बहुत स्वादिष्ट लगती है ये कच्चे टमाटर और आलू की सब्ज़ी। इसी तरीके से आप भी इसे ट्राई करें, आपको भी ये बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी आप चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा, पूरी, जिसके भी साथ आप खाना चाहें आप खा सकते हैं। ये वाली सब्ज़ी थोड़ी खट्टी मीठी टाइप की बनती है जो बहुत टेस्टी लगती है, क्योंकि इसमें कच्चे टमाटर डले हैं जो इसको हल्का खट्टा टेस्ट देते हैं और इसमें प्याज भी डला हुआ है तो हल्का मीठापन इसे प्याज देता है। तो बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन करके तैयार होती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप बेल आइकन दबाते हैं तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगी। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, मैंने ये आलू की सब्ज़ी बना करके बिल्कुल तैयार कर ली है। आप भी ऐसे ही ट्राई करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि ये कैसे बनी थी। तो मैं मिलती हूँ अब आपको अपनी अगली वीडियो में।